अच्छा अब और एंटिबयटिक टोलॉरेंस रिजस्टेंस एफद्ध बैक्टायल बैयो फिलम अब बैयो फिलम यह किस तार रिजस्टेंस प्रापेटिव शो करते एंके, किस तरह वो किस तरीके से वो रिजिस्टेंस होते हैं वो तोड़ा सा तफसील साम पढ़ते हैं पहली बात तो है कि जब बैक्टेरिया या जो भी मैक्राइगेनिजम अगर बाइओ फिलम में हो तो उसमें म्यूटेशन होते हैं चेंजिस होती है जिसके वाज़े से वो रिजि ऐसकו पर बखताई जाता है लेंगर यह सॉलेड यह शोलिट सर्फयर्पासि भैक्तिरपस मुष्ड मनजाते इसुऩि वहां पर बहुत जल्दी बैक्टिरा मुटेशन शो करता है मतलब चेंजश हो जाती है यह चेंज, के वज़े से पर, यू दू ग्लम हो जाता है बाइए antibiotics देए देए को काफ़ी इंडवांस an裡 pass o also an antibiotic को आगर राफ यूज़ बैक तो वह किल हो जाते लेकिन अगर ऐसे bacteria काफ़ी कमझोर होते लेकिन अगर बैक्टों भी जो किल करना मुश्किल कान ठेएete 69 का में सिरय अच्छाएं mutinously produce antibiotic degradation enzymes. जब bacteria bifilm में होते हैं तो वो क्या करते हैं? खास किसम के ऐसे आपके पास खास किसम के enzyme प्रोड्यूस करते हैं जो क्या करते हैं? डिग्रेट करते हैं. It has been shown experimentally that mutation in the bacterial bifilm established the surface of the antibiotic resistance. It has been shown experimentally that mutation in bacterial bifilm established surface antibiotic resistance especially due to expression of the multi-drugs efflux pumps. कहने का मतलब यह है कि experimentally भी यह प्रूफ हो चुका है कि mutation की वज़े से क्या हो जाता है? बैक्टेरिया के एर्ध खास किसम के pumps आपके पार बैक्टेरिया में प्रोड्यूस हो जाते हैं. जब आफ्लेक्स पंप्स के थे. उसी सेल से रिलीस्ट आउट कर लेते हैं. तो यह जो प्रापरटीज होती है बैक्टेरिया के जिसके वज़े से वो अब एंटिबियाटिक से रिजिस्टन्स है. यानि एंटिबियाटिक से खुद को बचा सकता है. तो वो भी इसी mutation की वज़े से होती है. तो mutation की वज़े से मतलब क्या होता है? एंटिबियाटिक काम नहीं करते है. ठीक है? तो यह दूसरी तो अब नेक्स जो है वो यह है के presence of resistance phenotype. अब phenotype खास किसम की genes होते है बैक्टेरिया में. उस genes की वज़े से भी क्या होते है? एंटिबियाटिक से बाइफिल्म को किल करना मुश्किल होते है. कौन से genes वो थोड़ा सबढ़ते हैं? देर इस बाइफिल्म स्पेसिफिक phenotype विच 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 इस रिजिस्टन्स तो एंटिबियाटिक से आप बैक्टेरिया में. था फिन नहीं कर पाते हैं। इस फिनोटाइप इस प्रिजिन विदिन अप्रियन आप पॉपलेशन आप प्रिजिन आप अगर एक बेक्टिरा में फेनोटेपिक जीन्स आवेलेबल हो तो वह फिनोटेपिक जीन्स दूसरे बेक्टिरा में जा सकते हैं इसे तरह थीसरे चोते पांचोppen में यह चyll्रेजाते हैं जब यह चलेजाते हैं तो दूसरे बेक्टिरा भी क्या भी ऑते हैं एंटीबियोटिक से रिजिस्टन हो जाते हैं ठीक है next है induction of biofilm phenotypic मतलब induction का मतलब है कि इसमें increase meant हो ना the resistance phenotypic is may be induced by certain type of environmental stress यह induced मतलब कम हो ना या इसमें changes आ ना यह किसके वाज़ेस होती है यह आपके पास environmental stress की वाज़ेस है अगर nutrients कम हो या high cell density या amelagation of all these happenings तमाम तर ऐसे environment में ऐसे conditions होते हैं अगर वो available हो जाए तो phenotypic जिसे properties खतम हो सकते हैं हम यह कह सकते हैं Another mechanism for inducing antibiotic resistance in the next जो property है वो यह है कि bacterial adaptation to stress damages आचा यह कहते हैं यह कहते हैं Another reasons for antibiotic resistance of the bacterial biofilm is ability of bacteria to adopt itself to stress condition इसका मतलब यह दूसरी बात है कि अब ऐसे जगा होता है जिस जगा पर biofilm काफी strong हो जाता है या bacteria biofilm में काफी strong हो जाते है तो कुछ ऐसे जगा भी हमारे पास इसी biofilm में available होते है और इसे जगा भी हमारे पास available होता है For instance, मिसाल के तोर पर आपके पास organisms है इन बायोफिलम इंक्रीज दियर कैफेसिटी मुक्तरिफ कैफेसिटी के हो तो नीट्रिलाइज और विट्स्टेंड मॉनो क्लॉरमीन इंडियूस एक्सप्रेशन आफ दो क्रोमोसूमल बीटा लेक्टरमेसिस अब इसका मतलब यह हुआ कि अगर बायोफिलम एक ऐसे environment में जहाँ पर stress environment अगर available हो अगर बैक्टिरिया वहाँ पर बायोफिलम बना ले और अगर बायोफिलम वहाँ पर बन गया तो जो मॉनो क्लॉरुक्वीन और दूसरे एंटिबियाटिक से वो पर काम नहीं करेंगे इसकी वज़ाँ से बीटा लेक्टरमेसिस जैसे enzyme प्रोडियूस हो जाते हैं वो उसको किल कर लेते हैं इस इंटिबियाटिक को खतम कर लेते हैं या डिग्रेड कर लेते हैं जिसके वज़े से बैक्टिरिया वो सर्वाइफ करते हैं एक खास किसम के stress और damage environment में उन्होंने खुद को सर्वाइफ कर लिया नेक्स्ट नेक्स पॉइंट ये कहता है कि बैक्टिरियल वाइफिलम कें स्विच देमसेल्फ तो मोर तोलेरेंट फिनोटाइप्स अपॉन फेसिंग प्रिविलेंट इन्वर्मेंटल स्ट्रेस सच अस टेंप्रेचर अल्टरेशन अल्टरेशन इन ओस्मोलरिटी पी-एच्च सेल डेंसिटी और नूट्रिशनल वाइलिटी बाइट टर्निंग ओन स्ट्रेस रिस्पॉन्स जीन से ख़酌िक पार ऐसा होता है कि बैक्टिरियल बाइफिल्म मतलब इस वाज़े से एंटिब्याटिक से रिजिस्टंस है windows में चेंजस आ جाती है वह चेंजस किसके वज़े से आती है वह चेंजस इंवर्मेंटल कंडिशन के वज़े से आजाते हैं जैसे के टेंपरेचर या इसके वाज़े पीएच सेल डेंसिटी के वाज़े से या न्यूट्रिशनल या दूसरे कंडिशन के वज़े जब बैक्टिरिया में चेंजिस आ जाती है बैक्टिरिया में तो उसकी वज़े से भी इसको किल करना पिर मुश्किल हो जाता है तो अब यह सारे क्या है यह जो तीन पॉइंट हमने पड़े यह हमने बैक्टिरिया के पड़े लेकिन यह ऐसे एरिया में पाई जाते है बैक्टिरिया अगर उन ही एरिया में बैक्टिरिया बैक्टिरिया अगर उन ही एरिया में बैक्टिरिया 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 किस बना चीस तरह बार्पिंगर रिसाह बिसकी थे इचरेश जाँ वेक्ष फावेक्त शेह तेको थे फिंगारो फिंगर tracks पनामेल्ब किस तरहा बैल्पिंगरेवं किस्ट रसेफिस्ट जब भार्पिंगर जाहाती तरह थे इस जान फे जाहती इनका कहने का मतलब यह हुआ कभी कबार कॉरम सिनिंग या दूसरे हाइसल डेंसिटी जैसे प्रापटीज बहुते है क्या होता है कि जब माइक्राइगिनिजम बाइफिलम में मौजूद हो अब हमारे पास मिसाल के बास सूडुमुनास है और क्लेपशेला है अब जो क्लेपशेला है अगर यह बाइफिलम में अवेलिबल हो तो कॉरम सिनिंग का प्रोसेस होगा इसका मतलब है कि सूडुमुनास ऐसे केमिकल प्रोड्यूस करेगा जो के अगर क्लेपशेला ने उसको रिसीफ कर लिया तो वो क्या होगा वो बिल्कुल सूडुमुनास की तरह कि उसको शो करेगा होगा वो क्लेपशेला लेकिन प्रोड्यूस की तरह शो करेगा सूडुमुनास की तरह शो करेगा इसका मतलब यह हुआ कि जो क्लेपशेला सूडुमुनास पर काम नहीं करता अब वो जो है किस पर काम नहीं करेगा इस क्लेपशेला पर अब यह काम नही करेगा ठीक है तो किने का वांतलब है कि जब बैक्टिरिया सिगनल प्रोड्यूस करते हैं दूसरे बैक्टिरिया में रिसीव होते हैं तो इस प्रॉसेस को हम कहते हैं कॉरम सिनिंग और ये कौरम सिनिंग उस कंडिशन में प्रोडियूस होता है जब नूटरिंस डिक्रीज हो जाते है जब आपके पास बैक्टिरिया बाइफिला में बहुत स्यदा कम होता है या दूसरे ऐसे मतलब खत्रे बैक्टिरा के लिए अगर आवेलेबल हो तो तब कौरांट सिनिंग का बेनामना होता रहता है ठीके तो इस वज़ुहाद की वज़े से भी एंटिबियाटिक काम नहीं करते है ठीके बाइफिलम में कौरांट सिनिंग इस रिस्पॉंसिबल फोर रेगुलेटिंग वायरूलेंसी फेक्टर प्रोडेक्शन अथ दिया अएक्ट्रा सिल्लर इंजाइम विच आर इंपॉर्टर इंपॉर्टर इंजाने के मतलब है कि कौरांट सिनिंग आपके पास विरूलेंसी आफ क्या होता है infectious यानि pathogenesis infectious आपके पास increase होते रहते है ठीक है और पर इस तरह phagocides जो के खास कजम के cell है पूर उस cells से भी biofilm क्या होता है resistance शो करता है खुद को बचाता है अचा नेक्स जो बात यह है कि an addition quorum sinning has been shown to determine the resistance or tolerance of the bacteria of the pseudomonas aeruginosia to antibiotic therapy इनका कहने का मतलब यह हुआ कि पिर अगर pseudomonas aeruginosia दूसरे किसम के bacteria अगर biofilm में available हो तो कुरम sinning का इस्तेमाल करके अपने आपको मुखतलिफ किसम के antibiotic से बचा सकते हैं नेक्स पॉइंट यह कहते है कि stratified activity and low oxygen concentration the concentration of the oxygen and other nutrients might be high at the surface but moving towards the center of the biofilm and aerobic condition might exist and nutrients concentration may decrease thus forming a gradient on the biofilm and oxygen this gradient formation is related to decrease metabolic activity of the bacteria thus increase doubling time इनका कहने का मतलब है कि stratified activity and low oxygen concentration कभी का बार ऐसा होता है कि कुछ antibiotic aerobic condition में काम करते हैं तो कुछ antibiotic के साथ हैं जो के एन aerobic condition पर काम नहीं करते हैं आप मुखतलिफ किसम के layers होते हैं फिलम में उपर वाला layer में आपके आपका oxygen की concentration ज्यादे होती है, nutrients भी ज्यादे होती है, नीचे जब जैसे layer आते जाते तो वहां पर एन aerobic condition को शो करते हैं जब aerobic condition शो हो जाती है तो पर क्या होता है, nutrients भी कम हो जाते हैं तो कहने का मतलब यह है कि ana aerobic condition में पर bacteria survive कर सकते हैं, हम यह भी कह सकते हैं तो इनका कहने का मतलब है कि जब इस किसम के properties भी हो तो उससे भी पर antibiotic का इस्तेमाल करना पर वैसे फूजूल है, ठीक है तो कहने का मतलब है कि यह इसी तरह bacteria मुक्तलिफ किसम के properties इस भी फिलम में शो करते हैं, जैसे के aerobic, anaerobic, दूसरे properties, quorum selling वा गएर एक्सेक्टरा तो इसी वज़े से bacteria बचाता है, thus stratified activity along with low oxygen concentration and reduced growth rate may result in less ability of biofilm to antibiotic अच्छी इनका मतलब है कि अगर इसी तरह stratified activity मतलब oxygen की availability या oxygen की जो removal या oxygen अगर ना हो, मुझूद ना हो, या इसके इलावा anaerobic condition available हो जाए, तो इसी वज़वाद की वज़े से antibiotic या antimicrobial से microorganism को किल करना बहुत मुश्किल हो जाता है अब यह आप देख सकते हैं, ठीक है, यह जो yellow layer है, यह yellow layer यह वाला यह जो yellow layer है, यह वाला, अब इसका मतलब यह हुआ कि antibiotic क्या करता है कि अपनी कोशिश करता है कि इस layer को यह somehow वो किल कर लेगा, somehow इतना जाद नहीं, लेकिन somehow उसको किल कर लेगा, अब यह जो green layer है, यह यह शो करते है कि यहाँ पर bacteria resistance है, यह अब एक antibiotic से antibiotic से इस area को किल करना मुश्किल है, उपर वाला area चलो खतम तो हो जाएगा, लेकिन नीचे वाला area जो है, वो resistance है, ग्रीन वाल, उसको किल करना बहुत मुश्किल होता है, अब यह जो pink वाला area है, pink यहाँ पर मतलब यह हुआ कि अब antibiotic में इतना ability नहीं है कि वो आज है और इस season कम हो जाता है, वहाँ पर nutrients भी कम हो जाता है, तो यहाँ पर antibiotic पहुंचना भी पिर उसके लिए काफी दुश्वार हो जाता है, या मुश्किल हो जाता है, तो पिर इसी तरह antibiotic काम नहीं कर पाएगा, ठीक है, नेक्स्ट है, filler of a penetration of the antibiotic in the biofilm, कभी कबार antibiotic जो है, वो बायो फिलम के layer को penetrate करना उसके लिए काफी मुश्किल हो जाते है, बहुत बड़ा layer होता है, उस layer को kill करना, उस layer को penetrate करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाते है, तो इसी वज़े से भी बायो फिलम जो है, खुद को मेफूस करता है antibiotic से, या antibiotic बायो फिलम पर काम नहीं कर सकता, आप किस यह तोड़ा सा पड़ते है, इनका मतलब यह हुआ, कि जब एक layer बन जाता है, बायो फिलम में, तो ओर layer जो है, उसको खतम करना antibiotic ले काफी मुश्किल होता है, वो layer एक्जो पॉली सिकराइड या ग्लाइको केलिक से बने होते हैं, जहां पर antibiotic चपक जाते हैं, और नीचे की तरफ antibiotic नहीं आते हैं, लेकिन हम यह कह सकते हैं, उपर जितने विक्टिरते हैं, वो सम्हाँ किल हो जाते हैं, लेकिन यह antibiotic अगर layer मुझूद हो, तो उस चिपचिपे layer से गुजर का antibiotic बहुत ज़्यादा मुश्किल से नीचे चला जाता है, या तो हम यह कह सकते हैं, नीचे चले भी नहीं चाता है, तो इस layer को खतम करना antibiotic की बसके बात नहीं होती, ठीक है, इट के लिमिट्स ट्रांस्पोर्ट अफ एंट्रमाइक्रोबल एजेंट इन्टु दा सेल इंबेड़िट इन दे बाइफिलम, अब यह क्या होता है, अगर यहां पर बाइफिलम में, अगर इन्फरिड स्पेक्ट्रोस्कोपी तो शो दे राइफिलम में, इनका मतलब है कि बहुत से जानों ने जो है, स्पेक्ट्रोस्कोपी के जरिये उन्हों ने यह शो किया है, कि जो सेप्रोप्लक्सिसीन अगर हम इस्तेमाल करते हैं, तो वो सम्हाँ इस layer को तोड़ देते हैं, लेकिन बहुत ज़्यदा layer को वो तोड़ नहीं पाते हैं, या खतम नहीं कर पाते हैं, या खत्म नहीं कर पाते हैं, अच्छा जी, नेक्स पॉइंट यह कहते हैं, कि इन्टिबियाटिक एजिन्ट गेट एड़ ज़ॉर्ब इन्टिबियों में इड़ इन्टिडिक्स इसी तरह, अभी मिसाल यह आपके पास layer है, लेट सपॉस, अभी इन्टिबियाटिक है, यह आ जाता है, यहाँ पर यह अब एब्सॉर्ब होगा, यह जो नीचे layer है, यह अब नहीं आपाएगा, यहाँ पर अटक गया है, तो आप किस तरह यह दूसे बेक्टिरिया किल करें अभी इन्टिबियाटिक अगर मिसाल के तूर पर खतम हो भी गया, लेट सपॉस, तो इसी तरह इन्टिबियाटिक खतम होगा, अब इतने layer खतम होगा, अब यह एक layer है, तो आइसा इसा तब फिल्म बन जाएगा, इसी एक layer की वज़े से, ठीक है, इस वज़े से इन्टिब चार्ज हो, और इसी तरह बैयोफिल्म के layer में आगा, नेगेटिव चार्ज हो, तो यह इसके वज़े से चिपक जाते हैं, अटेच हो जाते हैं, जिसके वज़े से वो नीची की तरफ नीच जाता, या उपर की तरविया, सम्हाव इदर उदर नीच जा पायता, और इसे बैक्टिरा सर्वाइफ कर लेते हैं, और इंटिब्राटिक फेल हो जाता है,